लगभग देश की आधियाबादी मज़ूरी कर अपने परिवार का निर्वाह करते हैं लेकिन अगर इन्हें मज़ूरी कारे ना मिले तो लोगों को परिवार चलाना मुश्किल हो जाता है ऐसा ही एक मामला दुर्गु कॉंदल से हमारे सामने आया है जिसमें हाहालदी गाओं के दिनेश सिना, चुवाराम सिना, बंजारी देवी मंदिर में बूख हर्ताल पर बैटे हैं उनकी हाहालदी डी माइन्स में मज़ूरी कारे दिलाने की मांग है बूग हर्ताल में दिनेश सीना के दो बच्चे और पत्नी चक्रवर्ती सीना भी बैटे हैं हर्ताल पर बैटे दिनेश चोवाराम और चक्रवर्ती ने बताया कि हम हाहाली माइन्स में मज़ूरी कारे कर रहे थे और मज़ूरों के लीडर भी थे लेकिन मज़ूरों के हित में काम करने कारण मजरंग कमपनी पुलिस साना दुर्गु कॉंदल में रिपोर्ट दर्ज करवा कर जेल भेज दिया गी था और हमें काम से भी निकाल दिया गया पिछले तीन-चार सालों से भेगर होकर हम भूम रहे है कमपनी के अधिकारियों से मिलकर काम में रखने की मांग लगातार कर रही है लेकिन कमपनी काम पर रखने के लिए इंकार कर रही है इसलिए परेशान है मज़ूरी दिलाने की मांग को लेकर बुख हर्ताल पर चार दिन से बैटे है जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होगी तो हर्ताल हम जारी रखेंगे जिसकी जवाबदारी बजरंग माइन्स प्रबंदन की होगी वहीं एक खबर कांकेर जिला के कोईली बेड़ा ब्लॉक मुख्याले से आ रही है जहां लगा तार बारिश हो रही है वहीं बारिश के चलते व्रिंदा भाई पटेल और शिवकुमार लिबेडा निवासी का मकान ढह गया घर में रह रही व्रिंदा भाई पटेल इस हाथ से में बाल बाल बची है उसने कहा कि अब तो हमारा रहने का आश्यां भी छिन गया है अब हम कहां पर रहेंगे सरकार से गुजारिश है कि हमें रहने के लिए घर दिया जाए लेकिन अभी सरकार की तरफ से कोई सहायता नहीं मिल रही है जिससे दोनों परिवारों का जीना धुबर हो गया है ना पुलिस वाली भाग आए तो कोई नहीं आए नहीं कर पत्रकार आये थे और यलवी वाले आये थे और डाप्टर भी आये थे पिर आप लोग क्या चाहते है अभी अब तक हमारा मांग पूरा नहीं होगा तब तक हम धरना पर बेठेंगे अगर हमारा कुछ हो जाएगा तो हमारा बच्चे का और हमारी घर का देखरे को सासन पर सासन करेंगे दो-डो हमारा बच्चे है लडकी है अभी इसको नहीं जा रहे हैं लोग दो चार दिन होगे क्या नाम है आपका? मेरा नाम चक्रारती सीना है ऐसे ही लेटेस पर पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैन्ने वाल